hai friends, दोस्तों आज मैं अपना एक पौधा जो है इसको parcel करने जा रहा था, तो मैंने सोचा आपके साथ अपना एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर कर दिया जाए। किस तरीके से हमें कहीं भी अगर हम ऑनलाइन पौधा बेच रहे हैं या किसी दोस्त के साथ शेयर कर रहे हैं जो है, तो किस तरीके से उसको पैकेज किया जाए, पैकिंग की जाए उसकी जो है कि वो ख़राब ना हो और बिल्कुल सेफ़ तरीके से पहुँचे। आप जानते हो हम पौधे भेजते हैं, कई बार बीच में से टूटे हुए निकल जाते हैं, कभी कुछ हो जाता है। तो मैंने ये थोड़ी सी पैकिंग कर ली थी, फिर मुझे लगा जो है कि मुझे ये शेयर कर देनी चाहिए वीडियो जो है, किसी न किसी के थोड़ा बहुत फ़ायदा ज़रूर आएगी, काम जो है वो ज़रूर आएगी जो है। तो अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। देखिए ये सबसे पहले कनेर का पौधा है, ठीक है। तो इसको हमने देखिए किसी भी तरीके से तोड़ा नहीं है अगर आप देखोगे, और जो जो दोस्तों स्टेम उनके हमने टिप जो है उसकी पिंचिंग कर दी, मतलब ऊपर से उसको नोच दिया है, ठीक है। और इधर भी अगर आप देखेंगे छोटी छोटी भी जो स्टेम है, इससे क्या है ये ज़्यादा पानी जो है उसको नहीं निकालेगा अपने मीडिया में से जो है, तो इसमें मॉइस्चर मेंटेन रहेगा अच्छे से, ठीक है। और इधर अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैंने इसमें एक पॉलीथीन ली थी, उसमें मैंने कोकोपीट भरा था और फिर इसको जो है अच्छे से थोड़ा भीगा कोकोपीट लिया था ताकि इसको मॉइस्चर मिलता रहे, और फिर टाइट करके पैक कर दिया है, टेप मार दिया पूरी पॉलीथीन के ऊपर जो है, ठीक है, बिल्कुल ऊपर तक अच्छे से कवर किया हुआ है। तो ऐसा किया हुआ है। इधर अगर आप देखोगे तो मैंने ये जो इस तरीके से इधर जो वो किया है ना, प्लास्टिक से इसको बांधा है, तो गांठ नहीं लगाई है, देखिए इसको हाथ से ही मोड़ दिया, तो ये इस तरीके से देखिए, तो जब ये जिसको भी मिलेगा तो वो आराम से इसको खोल पाएगा, ज़्यादा झाड़ नहीं करना होगा। और ये दोस्तों मैंने थोड़ा सा तरीका देखा था प्रणवीर से, जब मैंने plant मंगाए थे तो मैंने देखा था गांठ नहीं लगी हुई थी, बहुत हल्के से पैकिंग किया हुआ था। इधर भी अगर आप देखोगे जो है, ठीक है, तो ऐसे ही किया हुआ है। अब हमने जो सबसे ख़ास चीज़ ली है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए हमने पाइप लिया हुआ है, ये है दोस्तों पीवीसी पाइप जो होता है हमारा जो है, और ये दो इंची वाला पाइप है, ठीक है। तीन इंची में भी आता है, छः इंची में भी आता है, जिस हिसाब से रिक्वायरमेंट रहे, जैसे भी आप पौधे मंगा रहे हो या किसी को भेज रहे हो। और देखिए इसमें हमने बहुत सारे दो एम एम के होल्स किए हुए हैं, ये जो दो एम एम का इसमें जो है होल किया हुआ है, ठीक है, काफ़ी सारे हैं अगर आप देखोगे, ठीक है। अब हमने इसके साइज़ का काटा हुआ है, मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ जो है। देखिए इतने बड़े साइज़ का है, देखिए ये एक फिट है, एक फिट से थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। तो इस साइज़ का हमने ये काटा हुआ है। अब वीडियो मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप हो सकता है किसी अपने दोस्त को पौधा गिफ्ट करना चाह रहे हो या कहीं से मंगाना चाह रहे हो, या आप कोई हो सकता है ऑनलाइन काम करते हो, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा। और मैं दोस्तों जितना भी काम करने की कोशिश करता हूँ, मैं अच्छी क्वालिटी का ही काम करना पसंद करता हूँ, ठीक है। लोकल नहीं कि किसी को जो है लोकल टाइप का मुझे नहीं अच्छा लगता है, चाहे मैं गार्डनिंग में करूँ, जो भी करने की कोशिश करता हूँ बेस्ट ही रहे। उसी क्रम में मैंने यहाँ पे देखिए पाइप लिया हुआ है ये, ताकि आराम से ये पौधा जाए और मेरे दोस्त को जब मिले तो बिल्कुल damage ना हो, अच्छे तरीके से उसको मिल पाए ये पौधा जो है। अब ये बहुत हार्ड होता है, टूटने का कोई चांस नहीं है, सेफ तरीके से पौधा मिलेगा, आसान भी है। अब देखिए कई बार क्या होता है, जो आप बहुत सारे ऑनलाइन पौधे मंगाते हो ना, जब बहुत महँगे महँगे पौधे मंगाते हो, जो नर्सरियाँ बहुत महँगे पौधे सेल करती हैं, वो पाइप वाली सुविधा देती हैं, वैसे कोई नहीं देता है। दोस्तों इसका अगर मैं आपको प्राइस बताऊँ तो ये लगभग अगर इतना बड़ा है ना, तो ये लगभग आप तीस रुपये का पाइप मान लो, ठीक है। तीस रुपये का पाइप है ये जो इतना, ठीक है, तीस रुपये का ये पाइप है। और वेट की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों लगभग इसका वज़न भी जो है 200 ग्राम के आसपास होगा। तो इतना ज़्यादा खर्चा नहीं आता है। और अगर आप कोई ऑनलाइन काम कर रहे हो, कोई भी आप किसी को parcel कर रहे हो जो है, तो आप भले बीस रुपये ज़्यादा ले लो जो है, ठीक है, बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता है, बीस रुपये ज़्यादा ले लो, लेकिन इस तरीके से ही भेजें तो बहुत बेस्ट रहेगा, पौधा damage नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों मैं देखिए पर्सनली खुद भी पौधे मैंने मंगाए हैं और बहुत ज़्यादा उम्मीद रहती कि पौधा अच्छा है, स्वस्थ है, और जब मरा हुआ पौधा निकलता है ना तो बहुत बुरा लगता है। और ये भी बरसात का टाइम है, पौधे बिल्कुल हरे भरे जाएँगे, तो टाइमिंग का सिलेक्शन भी बहुत ज़रूरी है। ठंडे टाइम में बाय करें या किसी को parcel करें तो ज़्यादा बेस्ट रहता है, पौधे damage नहीं होते हैं उस टाइम पे, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए हमने पाइप लिया हुआ है और देखिए इस तरीके से जो है, अब मैं आपको थोड़ा सा इसी तरीके से दिखाता हूँ। दोस्तों मुझे लगता है इसको मुझे ट्राईपॉड पे सेट करना पड़ेगा और तब मैं आपको जो है दिखा पाऊँगा अच्छे से जो है, क्योंकि यहाँ पे दोनों हाथ की ज़रूरत लगेगी। तो आप देखिए इस तरीके से जो है मैंने इसको सेट कर दिया, ठीक है, इस तरीके से। अब इसके ऊपर अगर दोस्तों आप चाहो तो एक पतली लेयर टेप की लगा सकते हो, नहीं भी लगाना चाहें तो रहने दीजिए, लेकिन थोड़ी सी लगा दीजिएगा, रास्ते में लोग छेड़खानी करते हैं नहीं तो, क्योंकि लोगों की थोड़ी सी आदत ऐसी होती है। अब मैं यहाँ पे ही टेप लगा दूंगा अच्छे से जो है, मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा जो है। ये देखिए हमने चौड़ा वाला टेप लिया हुआ है। और दोस्तों देखिए जब हम इतना रुपया खर्चा करते हैं, कोरियर चार्ज भी काफ़ी जाता, तो दस बीस रुपए के लिए हमें नहीं देखना चाहिए और अच्छे से पैकिंग करनी चाहिए। देखिए टेप टूट गया और दोस्तों ट्राइपॉड गिर गया।
इस तरीके से दोस्तों देखिए ये पैक हो गया है, ठीक है। आपको हो सकता है थोड़ी सी मुश्किल हो, मुझे थोड़ी आदत पड़ी हुई है तो मैंने आराम से इसको जो है पैक कर दिया। तो देखिए इस तरीके से दोस्तों जो है ये रेडी हो गया है। अब दोस्तों कोई इसको ना ऐसे फेंक भी देगा ना तो भी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और जब भी आप गुलाब मंगाते हो किसी भी सेलर से, उससे कह दो कि हम दस बीस रुपये एक्स्ट्रा दे देंगे, क्योंकि दोस्तों इसका खर्चा तीस रुपये आया है पाइप का जो है, ठीक है। थोड़ा सा कोरियर चार्ज में बढ़ जाएगा, मान लीजिए दो सौ ग्राम वेट है, मैं मानता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता है, पौधे सेफ रहेंगे आपके, ठीक है। अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा फेंक के दिखाता हूँ इसको, कोई दोस्तों देखिए फ़र्क नहीं है, ठीक है। मैं थोड़ा सा और आपको दिखाता हूँ। अब मैं थोड़ा सा ऊपर से फेंक रहा हूँ इसको जो है, ठीक है। पाइप पे फेंकूँगा तो थोड़ा आवाज़ नहीं होगी, देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस तरीके से जो है आप भेजें किसी को भी, अपने दोस्त को भेजना हो, ऑनलाइन काम करते हैं तो ऐसे ही करें, मजबूत वाला काम करें, अच्छा करें, दस रुपये किसी ज़्यादा ले लो, लेकिन किसी की इमोशन हर्ट ना हो, पौधा सुरक्षित जाए। तो ये पाइप वाला तरीका बहुत अच्छा है दोस्तों जो है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी वीडियो, पसंद आई हो अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा जो है। और हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी गुलाब पे बहुत ढेर सारी वीडियोस आने वाली हैं, ठीक है। Bye friends.